गुड मानिंग श्टुडेंट्स तुडेइस नेक्स्ट टॉपिक हार्फुल इफेक्ट ओप्लास्टिक ओण दा एन्वारमेंट इससे पहले प्रीवेस वीडियो क्लास में अपने डिसकस करा था प्लास्टिक प्लास्टिक के अपने डिफरेंट टाइपस भी श्टडी करें इससे प्लास्टिक दा एन्वारमेंट के बिट्विन डिलेशन देखा लाइड डिगूरेडेबल सर्स्टेंस और नॊन बाइडेड़ेडेबल सर्स्टेंस श्टिक को स्टडी करा आज देखते हैं अपन harmful effect प्लास्टिक के environment के उपर first point है plastic if burned produce very harmful gases which pollute the air प्लास्टिक को यदि अपन burn करते हैं तो इससे काफी सारी harmful gases क्या होती है रिलीज होती है और ये air pollution का region बनती है environmental pollution का region बनती है ये air को pollute करती है fresh air को reduce करती है तो प्लास्टिक क्या है एक तरह से environment के लिए harmful है animals और plants के लिए harmful है उनको breathing के लिए pure oxygen अपने को नहीं मिल पाएगी तो एक तरह से सफोकेशन की conditions बन जाती है next है plastic carry bags block the drainage sewer system drains या drainage system या sewer system जो drainage system होता है गंदे पानी का जो dirty water होता है नाने का पानी दोने का पानी वो गंदा जो नालियों के थूँ जाता हो drainage system sewer जिसको अपन sewerage line होती है उन सभी को ये plastic के जो carry bags होते हैं ये क्या कर देते हैं block कर देते हैं इससे जाओगा block करने से जो गंदा पानी है ये रोड पे आएगा ओपन में और उससे काफी सारे मक्षी और मॉस्किटोज ग्रोंगे उनके बैक्टिरिया ग्रोंगे क्योंकि वो उनका एक तरह से ब्रीडिंग पैलेस बन जाता है इस में बिकम ए ब्रीडिंग प्लेस फोर मॉस्किटोज नेक्स तरह स्ट्रे काउज एंड अधर अनिमल सम्टाइम्स इट प्लास्टिक कैरी बैग्स देयर बाई कोजिंग डैथ ज्यादा अपन प्लास्टिक यूज करेंगे तो एक तो पॉलिशन होता है प्रसाद में प्ल डालकर फैंक देते हैं गार्बेज को तो उसको क्या करते हैं कुछ इस्ट्रेक आउज होती है जो अवारा गाये होती खुली ओपन में और भी कही टाइप के एंडिमल्स उसको डायरेक्ट क्या कर लेते हैं प्लास्टिक को स्वैलिंग कर लेते हैं वह से क्या हो जाता है वह उनके पेड में जाता है और उसका डाइजिशन भी नहीं हो पाता अब प्लास्टिक का और इस रीजन से पोईजन क्या होता है पॉंड हो जाजकता है बोडी में और काफी सारे एनिमल्स की इसकी वज़े से डैथ हो जाती ह प्लास्टिक का ज्यादा यूज करेंगे प्लास्टिक को ऐसे फैंक देंगे अपन ओपन में तो रेनी सीजन में वह क्या होता है प्लास्टिक स्वाइल के डाउंवर्ड बरीड हो जाता है और वाटर को क्या नहीं होने देता है शीप नहीं होने देता रिसने नहीं देता ज वाटर लेवल डाउन से डाउन ही चला जाता है तो पॉलुशन भी बनता है पॉलुशन के लिए रैस्पॉंसिबल है वाटर पॉलुशन भी होता है इससे प्लास्टिक देज नॉट अलाउ दा वाटर टू सीप और सॉक सॉक पी कह सकते हैं सीप को दा सॉयल विच हैज एन पाता सॉयल में ऑन दा प्लांट्स एंड रिचार्जिंग ऑफ ग्राउन गॉर्टर वी रिचार्ज नहीं पाता तो यह कुछ ऑ एड़ उपेक्ट है हार्मपुल एपेक्ट कहते हैं आड़ फैक्ट प्लास्टिक के एन्वार्मेंट के ऊपर है नेक्स्ट है है हाउ टू डि यूज के से कर सकते हैं प्लास्टिक से जो हार्फुल एफेक्ट हो रहे हैं उनको रिडियूज अपन कैसे कर सकते हैं देखिए फस्ट पॉइंट यूज प्लास्टिक बैक्स टू दा मिनिमम इफ पॉसिबल रियूज दा प्लास्टिक बैक्स अपने को हो सकता है जितना आपन Bi influence कर सकते हैं वेपर का Kiräge भी कर सकते हैं जो कि दुबारा से क्या हो सकता है और डुबारा से ही उज़ भी हो सकता है जिससे की पोलुशन नहीं होगा, अन्वारमेंगेंटल पोलुशन को लिए नेक्स्ट हैNever कब बर बर्न प्लास्टिक वेश्ट के इसको बर निकरना चाहिए बर्निंग प्लास्टिक प्रडूक टॉक्सिक गैसे इससे क्या होती है जो कि पॉलुशन के लिए एर पॉलुशन के लिए रेस्पॉंसिबल होती है कार्बन डायकसाइड, कार्बन मॉनो अक्साइड, सल्फर डायकसाइड, और भी की टाइप की पोईजनेस गैसे जिलीज होती है, जो की एर पोलुशन भी करती है, साथ में एसेड रेंड के लिए भी रेस्पॉंसिबल होती है, next है, do not put the domestic garbage into plastic while disposing in the garbage dump. अपने को कया नहीं करना चीए, जो domestic garbage है उसको polythene या प्लास्टिक में बंद करके suffrage नहीं करना चीए, जिससे क्या होता है, जें ये नहीं करेंगे, तो जो फ्रेक आउस वगेरा उसको खाएंगी और उससे क्या निविद की डैक नहीं होगी प्लूशन भी नहीं होगा फ्लास्टिक करी बैक्स में अपने को इस प्लत पील्स वेजिटेबल पार्ट वगेरा नहीं डालने चाहिए तो राजट्स सब्सक्राइबda pig up करना चिरिए ईसंे तो मिनिमट करेंगे तो जाएंगे मीनिमुम हो जाएंगे next अपन जो टाइस हैं 4R principle यह अपन next वीडियो में discuss करेंगे उससे भी आप क्या कर सकते हैं थोड़ा सा pollution को minimum कर सकते हैं plastic का use minimum करेंगे reuse करेंगे reduce, reuse, refuse और भी recycle यह 4 points से भी आप क्या कर सकते हैं इसको reduce कर सकते हैं plastic के garbage को कम कर सकते हैं यह अपन next वीडियो क्लास में discuss करेंगे, thank you